नमस्का दूस्तू, स्वागत है आपका हमारे चनल पीके गुरूजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैस्त का पिसन डिस्कस करेंगे तो हमेहां जिस पिसन की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं तो प्रस्न हमारा क्या है? प्रस्न है कि किसी आयत की लंबाई में 60 पिस्द की विद्धी की जाती है उसकी चोडाई को कितने पिस्द घटाया जाए कि उसका चित्रफल आप परबर्तित रहे उसने कहा है कि एक आयत है उसकी लंबाई को अगर हम 60 पिस्द बढ़ा दें तो चोड़ाई को हमें कितना पिस्थ कम करना पड़ेगा कि उसका जो छित्रफल है वह है आप परवर्टत रहे यानि छित्रफल में कोई भी परिवर्टन ना आए ठीक है तो इस पिसने को हम दो विधियों से सॉल्व करेगी पहली विधि जो है उसको देख लेते हैं पहली विधि भे हम क्या मानते हैं कि जो इसकी लंबाई है वह है सौ और चोड़ाई है वह भी है सौ ठीक है दोनों चीज़ें हमने माल ली है कि लंबाई भी सो है और चोड़ाई भी सो है फिर उसने कहा है कि लंबाई में अगर 60 प्रिस्ट की बद्धी कर दी जाए अब हम इसको L बन माल लेते हैं तो लंबाई कितनी हो जाएगी? 160 अब वह कह रहा है कि चोणाई को कितने प्रिस्ट घटाया जाए तो अभी हम चोणाई को X माल लेते हैं जो भी आएगी उसको हम 100 से माइनस कर देंगे जो भी X के बेलो आएगी तो आंसर हमारा आजाएगा इसको हम B1 माल लेते हैं अब उसने कहा है कि दोनों इस्तितियों में छेत्रफल क्या रहना है? आप परवर्थत रहना है कि यानि कि जो छेत्रफल पहले था वही छेत्रफल अभी भी रहना है तो पहले का छेत्रफल कितना होगा? L multiply B और आप छेत्रफल कितना होगा? L1 multiply B1 लेकिन याद दोनों कैसे होंगे? बराबर होंगे क्योंकि पिस्मिन ने हमसे कहा है L की value कितनी थी? 100 और चोणाई की value कितनी थी? 100 L1, L1 की value थी 160 और B1 की value थी X ठीके यह हमने रख ली है अब 100, गुड़ा 100 करेंगे तो आजाएगे 10,000 वह यहाँ आजाएगा 160 X एक्स बराबर जब निकाल देंगे क्या जाएगा? 10,000 भागे 160 इसको काट देंगे एक जीरो तो इहाँ कट जाएगा और कटेगा क्या? 16 से divide कर देंगे 16 से करेंगे तो 16 कट 6 बार करेंगे तो कितना होता है? 96 96 चार बचा तो 40 हो जाएगा 16 लूमी 32 बचेगा 8 तो point लगा दिया तो 80 हो जाएगा 16 पंची 80 तो X की value कितनी निकल की आई? 62.5 अब जो भी X की value निकल की आएगी उसको हम क्या करेंगे? 100 मैसे माइनस कर देंगे तो 62.5 जब हम माइनस करेंगे तो वांसर कितना जाएगा? 37.5 यानि जो उसकी चोड़ाई है उसको 37.5 बचा देजिए तो 6 फल आप परवर्दित रहेगा ठीक है? यह तो हमारी एक जनरल मेतड होगे एक सौर्ट मतल होती है उसको आप देख लेजिए ऐसे एपिस्नों में जब कोई 2 में से एक चीज बढ़ाई जाए और जो उसकी सेम बेलु यानि 6 फल है वह आप परवर्दित रहे यानि 6 फल में कोई भी चेंज ना आए तो ऐसे एपिस्नों को लगाने के लिए हम फॉर्म भी हुई है वह आर है और यहां प्लस माइनस इसलिए हमने लगाया है कि अगर ब्रद्धी करे तो प्लस लगाना है और कमी करे तो माइनस लगाना है अब यहां आर कितने की बिद्धी हुई है साठ की भागी सो अब ब्रद्धी हुई है तो यहां प्लस लगाएंगी और करेंगे तो हमारा सीधा सीधा 37.5% निकल के आगया जो इसकी चोड़ा है उसको अब 37.5% घटा देजिए जिससे कि आपका छित्रफल आ परबर्दित रहे ठीक है तो दोनों बिदियां हमने आपको बता दी है इन और मेसड़ है जिसको हमने मांद के लगाया है और यह हमारी एक फॉर्मूला मेथड है इस फॉर्मूले को आपको जरूर कहीं लिख लीजिए ठीक है एक कब काम आएगा जब दो में से कोई भी एटी घटाई या बढ़ाई जाए और जो उसकी बैलू रहे या छेत्रफल रहे जो उसका आंसर निकल के आना है उसमें कोई च ठीक है तो ऐसे ही नॉलेज बढ़ाने वाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहे आपके अपने चनल पीके खुरू जी के साथ नमस्कार कुछ ऑपके भीके साथ हुआए जाहे जाए जाए झालेज जो चूब दो भीके के लिए जाए जाए खुरू जो आया है पक्याए एंकार मे जा जाए जाए तटाए साथ झाले ऑई टाँवाए आए लिएवास